जून साथ 1975 को जन में टॉबी मेगवायर ने बच्मन के दीनों से अभिने करना शुरू कर दिया था। उनकी पहली बतोर अभिनेता वाली फिल्म विजर्ड थी। टॉबी मेगवायर का पूरा फिल्मी करियर चुनोती पूर्ण रहा है। इस अभिनेता को मुख्य रूप से फिल्म स्पाइडर मैन की भुमिका के कारण ही जानते हैं, जो उन्हें प्रसिधि दिलाने में मददगार साबिध हुआ था। परन्तु इस एक्टर के टैलेंट को होली वुड वाले ठीक से समझ नहीं सके हैं, जिसके कारण कोई निर्देशक उन्हें अपनी बड़ी फिल्मों में लेने से कतराते हैं। यही कारण है कि टॉबी मेगवायर ने अपने करियर में बेहत कम फिल्में बनाई हैं। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो स्पाइडर मैन की भुमी का अदा करने वाले शक्स टॉबी मेगवायर का अब होली वुड नगरी में विलय हो चुका है। दूसरे हैं डैनियल रेड किल्फ जिन्हें आपने हरी पॉर्टर फिल्म में सभी भागों में देखा होगा। 23 जून 1989 को जन में डैनियल रेड किल्फ ने चैल्ड एक्टर के तौर पर टेलिविजन शो से अभिने करना शुरू कर दिया था। इस एक्टर की किस्मत को चार चांद तब लगे जब इन्हें हरी पॉर्टर फिल्म का ओफर आया। डैनियल ने 11 वर्ष की आयू में हरी पॉर्टर फिल्म बनाना शुरू किया और 21 वर्ष की उम्र में समाप्त की। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि हरी पॉर्टर जैसी फिल्म में काम करने के बाद भी डैनियल रेड किल्फ होलिवुड में गुमनाम अभिनेता की तरह बन चुके हैं। दोस्तों ऐसी ही होलिवुड न्यूज सुनने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बाजू में जो बैल आइकॉन है उसको क्लिक करना ना भूलें ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो आप देख पाएं। दोस्तों इस वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूलें।